Everyone, welcome back to another video. I hope all you guys are doing fine. So guys, आज के वीडियो में बात करने वाला हूँ पटना लॉ कॉलेज के बारे में। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पटना लॉ कॉलेज में आपका जो है वो 3 इयर्स LLB का जो कोर्स होता है उसकी जो है वो फीस कितनी है, क्योंकि ये सवाल जो है वो बहुत सारे दोस्तों के द्वारा जो है वो पूछा जाता है कि इसकी फ़ीस के बारे में जो है वो बताया जाए। तो इस वीडियो में देखिए ये जो है ये आ, आ, दो तीन साल पहले का जो है ये नोटिस है, इसमें जो है वो फीस वगैरह दी हुई है और इसमें ये दिया गया है कि आपको एडमिशन के टाइम जो है वो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगते हैं, तो उसको भी एक बार देख लेते हैं जल्दी से कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं, क्योंकि एडमिशन के टाइम ये अगर डॉक्यूमेंट्स नहीं होंगे तो आपका एडमिशन जो है वो रुक सकता है। तो जल्दी से जो जो लिस्ट है वगैरह वो हम लोग देख लेते हैं कि फ़ोटो चाहिए आपका, एंट्रेंस का जो एडमिट कार्ड होगा उसकी आ, हर जितने भी कॉपीज़ वगैरह है वो आप लोग रख लेना। सीएलसी है आपका, मार्कशीट है आपका ग्रेजुएशन का, एज प्रूफ के लिए जो है वो कोई आप जो है वो दे सकते हैं टेंथ का या ऐसा कुछ जो है आ, ये आप दे सकते हैं, आधार कार्ड वगैरह। अगर रिजर्व कैटेगरी में है, अगर ईडब्ल्यूएस है या कास्ट सर्टिफिकेट है तो आपका आ, ये जो not below the rank of ये जो है वो देख लीजिएगा। एफिडेविट होना चाहिए एंटी रैगिंग का, टेंथ का आपका मार्कशीट, ट्वेल्थ का। कॉलेज में जब एडमिशन के लिए जाओगे तो एक दो फॉर्म जो है वो आपको दिए जाते हैं, वो आपको अच्छे से भरना है, उसमें कोई गलती नहीं करना है। ओरिजिनल जो है वो आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट ये जमा हो जाएगा। देखिए और भी जो है सर्टिफिकेट वगैरह जो मांगे जाते हैं उसमें जो है वो जमा नहीं होता, लेकिन कुछ कुछ जो है जैसे कि आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट वगैरह है, ये सीएलसी वगैरह है, ये सब कुछ आपका जमा हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से जो है वो आप, एप्लीकेशन फॉर्म जो आपने ऑनलाइन अप्लाई किया हुआ वो देख सकते हैं। जितने भी हैं डॉक्यूमेंट्स वगैरह वो अच्छे से आपका वेरीफाई वगैरह होंगे और सब कुछ जो है वो आपका जब काउंसलिंग वगैरह होगा तो ओरिजिनल सर्टिफिकेट वगैरह आप लेकर नहीं लेकर जाना, ठीक है, वो एक बार बस देखा जाएगा, बाकी उसका जो फोटोकॉपी है वो आप लोग साथ में रख लेना, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट्स वगैरह है ऊपर ऊपर जो है वो मैंने बता दिया कि आप जो है वो आने वाले समय में 2024 का जब एडमिशन प्रोसेस होगा तो उसमें बता दूंगा, लेकिन एक आपको जो है एक आइडिया होना चाहिए। हाँ देखिए इसमें अगर जो स्टूडेंट जो है वो अपियरिंग में है तो वो भी दे सकते हैं, बाद में जो है आप आपका जब रिजल्ट वगैरह है तो वो आप कॉलेज में बात कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मुख्य बात जो है वो फीस स्ट्रक्चर के बारे में है। तो फीस स्ट्रक्चर जो है वो देख लीजिए, इस तरीके से आपको यहाँ देखने को मिल रहा है कि LLB फर्स्ट ईयर ये सेशन जो है वो आपका 20 से 21 का है, तो इसके आसपास ही रहेगा। मान लीजिए अगर अभी जो है वो ऑफिशियल रिसेंटली का जो है डाटा मेरे पास नहीं है, लेकिन इसके आसपास ही फीस रहता है। देखिए पटना लॉ कॉलेज जो है वो इस तरीके से फीस है यहाँ पे, अगर जनरल कैटेगरी से है या BC2 से है तो आपका 2047 है, तो इसमें जो है वो आपका एक साल का जो है वो फीस लगेगा। यहाँ पे सेमेस्टर वाइज फीस नहीं लगता है। हाँ सेमेस्टर वाइज जो है वो कोर्सेस आपके ज़रूर होते हैं, एग्जाम भी सेमेस्टर वाइज ही होता है, लेकिन यहाँ फीस जो है वो आपको एक साल में एक ही बार देना होगा। BC1 का जो है 1867 है और जो गर्ल्स है और SC ST student जो है वो आपका 310 होगा। तो गर्ल्स में जो है ये गर्ल्स आपका ऑल कैटेगरी जो भी गर्ल्स कैंडिडेट हैं उनको, गर्ल्स जो भी हैं तो उनको 310, और जो SC ST student है जिनकी कैटेगरी SC ST है में आते हैं तो उनको जो है वो 310 लगेगा, ठीक है। तो ये आपका जो है वो आप फीस स्ट्रक्चर देख लेना, I hope इसमें जो है वो आपको कोई डाउट नहीं है।
और हाँ, सेकेंड ईयर में जाओगे, थर्ड ईयर में जाओगे तो नॉमिनल मतलब ज़्यादा कुछ बढ़ता नहीं है, इसी के आसपास ही जो है वो फीस रहता है। और आशा करते हैं कि 2024 में भी आपका इसी के आसपास जो है वो फीस रहेगा, क्योंकि इसमें जो है वो फीस ज़्यादा बढ़ती नहीं है। जो आप गवर्नमेंट कॉलेजेस वगैरह हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो उसमें ऐसे देखा जा सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से फीस है और मैं समझता हूँ कि इसमें आपको कोई डाउट नहीं रहा होगा। इसके अलावा भी अगर कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो आप लोग जरूर बताना, उस पर हम लोग वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। यहाँ तक देखे तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया सब्सक्राइब कीजिएगा। आने वाले दिनों में जो है और भी पटना लॉ कॉलेज से और अन्य लॉ कॉलेजेस के बारे में वीडियो आती रहेंगी। फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye, see you in the next.